Hello guys, welcome back again to IndianCoding. So इस लेक्चर में हम सीखेंगे कि क्लासेस एंड Objects क्या होते हैं पाइथन के अंदर में। So Python is an object oriented programming language and almost everything in Python is an object. So Python क्या है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग को सपोर्ट करता है और इसमें मोस्टली जो चीज़ें होती है वो सारी ऑब्जेक्ट होता है। Okay, with its properties and methods. तो आइए हम देख लेते हैं कि क्लास को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। So a class is an object constructor और a blueprint for creating an object. तो क्लासेस क्या होती है? Classes are blueprints of objects. So class अपन को ये शो करती है कि क्लास में वो सारी चीज़ें डिफाइन करती है जो एक ऑब्जेक्ट कंटेन करता है, मतलब उसके प्रॉपर्टीज़ यानी वेरिएबल्स और कौन-कौन से मेथड वो कंटेन करेगा वो एक क्लास सारा कंटेन रखती है। ओके, सो लेट्स सपोज हम क्रिएट कैसे करते हैं, तो क्लास कीवर्ड लिखते हैं, उसके बाद हमारी क्लास का नाम लिखते हैं, देन कोलन लिखते हैं और फिर जो भी प्रॉपर्टीज़ और मेथड होते हैं वो हम लिखते हैं। ओके, इस हिसाब से हम अपने इस तरीके से हमारी क्लास को क्रिएट करते हैं। इसका ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के लिए सिंपली हम अपनी क्लास का देखो कोई भी वेरिएबल जिसमें हमारा जो हमारा ऑब्जेक्ट बनेगा और फिर हम इक्वल का साइन लगाते हैं, देन हमारे क्लास के साथ में पैरेंथेसिस ला के हम उसको कॉल कर लेते हैं। इस तरीके से हम अपना क्लास को डिफाइन करते हैं और ऑब्जेक्ट बनाते हैं। ओके, तो लेट्स हम एक बार क्रिएट करके देख लेते हैं। सो, हम लिखते हैं क्लास और हमारे क्लास का नाम लिख देते हैं हम, जैसे suppose my class then colon और x is equals to five इसके अंदर मैंने डिफाइन कर रखा है। ओके, फिर अब क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है तो सबसे पहले हम ऑब्जेक्ट ही लिख देते हैं इसका नाम और फिर माई क्लास और देन हम पैरेंथेसिस लगा देते हैं, तो ये एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया। ओके, सो अब मुझे लेट सपोज कि एक्स, अब मैं इस ऑब्जेक्ट की हेल्प से, इस ऑब्जेक्ट जो मैंने क्रिएट किया है इसकी हेल्प से जो भी मेथड या प्रॉपर्टीज़ इसके अंदर डिफाइन है उनको एक्सेस कर सकता हूँ। तो देखो अगर मैं लिखूँगा ऑब्जेक्ट डॉट एक्स तो मेरे पास प्रिंट हो जाएगा फाइव, एक्स के अंदर जो डिफाइन है वो शो हो जाएगा मेरे पास। देखो मेरे पास फाइव आ गया। तो ये क्लास क्रिएट करते हैं हम और ऑब्जेक्ट की हेल्प से उसकी प्रॉपर्टीज़ वैल्यूज़ को हम यूज़ कर सकते हैं। ओके, अब एक फंक्शन होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, वो हम देख लेते हैं कि वो फंक्शन कौन सा होता है। ओके, सो इस फंक्शन का नाम होता है इनिट फंक्शन। ओके, इसके पहले आता है underscore, then init, then again underscore, then function का सिंबल। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है जब हम पाइथन के साथ में क्लासेस का यूज़ करते हैं। सो एक एग्जाम्पल की हेल्प से हम इसको यूज़ करते हैं। Okay, so all classes have a function called init. सारे जितने भी क्लासेस होती हैं सब में इनिट फंक्शन होता है, which is always executed when class is being initiated. So class जब भी इनिशिएट होती है तब हमेशा इनिट फंक्शन का होता है एग्जीक्यूट होता है।
Use the init function to assign values to object properties. और इसका यूज़ किस लिए होता है? Assign the values to object property. जब हम अपने क्लास का कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं तो उसके वैल्यूज़ असाइन करने के लिए हम इसका यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो आइए हम इसको एक एग्जांपल की हेल्प से समझते हैं। ठीक है, तो देखो हमने क्या किया, एक क्लास बनाई पर्सन के नाम की। ठीक है, फिर हमने इसके अंदर अपना इनिट मेथड को डिफाइन किया है। ओके, फिर इसमें हमने इसमें पैरामीटर कौन-कौन से दिए हैं, नेम और एज और एक सेल्फ नाम का। तो सेल्फ डॉट नेम में हमने डाल दिया नेम, ठीक है, सेल्फ डॉट एज में हमने डाल दिया एज। अब जब हम कोई भी इसका हमने ऑब्जेक्ट बनाया है तो उसमें हम जब भी अपने पर्सन नाम की क्लास को डिफाइन करेंगे तो हम उसमें क्या करेंगे, वैल्यूज़ को पास करेंगे। ओके, फिर हमने क्या किया, अब हम इस ऑब्जेक्ट की हेल्प से इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो हमने नेम और एज को एक्सेस किया है, इसको हम रन करते हैं तो हमारे पास नेम आ जाना चाहिए जॉन और एज आ गई 36 क्योंकि हमने यही पास किया था। सो आई होप गाइज आपको समझ में आ गया होगा क्लासेस ऑन ऑब्जेक्ट क्या होती है और हम उसका यूज़ कैसे करते हैं। If you have any query then please put your doubt in the Q and A section. Thank you.